1690 में आज ही के दिन फ्रांस के राजा लुई चौधवे ने आयरलैंड में सेना भेजी 1846 में आज ही के दिन अमरित सरसंधी के मताबिक कश्मीर का अधिपत्य जम्मू के हिंदु राजा गुलाव सिंख को दे दिया गया 1922 में आज ही के दिन सुल्टान फवाद प्रथम मिस्र के सुल्टान बने इंग्लैंड ने मिस्र को मानिता दी 1949 में आज ही के दिन जर्मनी ने चेकोस्लो वागिया पर कबजा किया 1969 में आज ही के दिन इराक और सोवियत संग ने आर्थिक एवं तकनीक समझोते पर हस्ताक्षर किये 1966 में आज ही के दिन अमरीका ने मानवियुक्त अंत्रिक्षियान जेमिनी 8 लौंच किया 1976 में आज ही के दिन आठ सालों तक ब्रिटेन के प्रधान मंत्री और 13 वर्षों तक लेवर पार्टी के नेता रहे हैरल्ड विल्सन ने त्याग पत्र देकर सब को चौका दिया था 1995 में आज ही के दिन नासा अंत्रिक्ष यात्री नौर्मन रूसी अंत्रिक्ष स्टेशन मीर का दौरा करने वाले पहले अमरीकी बने 2006 में आज ही के दिन संयुक्त राष्ट की महासभा ने संयुक्त राष्ट मानावधिकार समीथी के गठन के लिए सर्व सम्मती से वोट दिया 2012 में आज ही के दिन भारत के मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुल कर अंतराश्ट्री क्रिकेट में 100 शतक बनाने वाले पहले खिलाडी बने और आज ही के दिन 2014 में क्रीमिया के लोगों ने युक्रेन छोड़ कर रूस में शामिल होने के पक्ष में मतदान किया